एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो डियर स्टूडेंट, अभी मैं वापस आ गई हूँ आपके चैनल पर। जो भी वीडियोस के लिए मेरे पास मेरे जो स्टूडेंट्स हैं वो बहुत टाइम से रिक्वेस्ट करते हैं कि मैम आप अभी वीडियो नहीं डाल रहे हैं, आप उससे रिलेटेड वीडियो डालें सो that हम घर पे भी अपने मतलब वीडियो की हेल्प से अपना कुछ स्टडी कर सकें ग्रामर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो अभी हमारा लास्ट टॉपिक खत्म हुआ था प्रेजेंट इंडेफिनिट का था, और आज जो टॉपिक है वो आपका past indefinite का है, ठीक है। तो अभी आपका जो past indefinite है, सबसे पहले मैं उसके रूल के बारे में आपको समझाना चाहती हूँ। तो देखिए, अगर अफर्मेटिव यानी सिंपल नॉर्मल वाले सिंपल सेंटेंस आप बना रहे हैं तो, तो रूल इसका बहुत ही ईजी है, ठीक है। आपको इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ सब्जेक्ट यूज़ करना है और वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ करनी है। Then आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सब्जेक्ट कोई भी हो, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, तो भी सिर्फ आपको अफर्मेटिव past indefinite के रूल में यूज़ करना है। मतलब कि आपको अगर सिंपल सेंटेंस बनाना है ना पास्ट का, तो आपने कुछ नहीं करना, सब्जेक्ट और वर्ब की सेकंड फॉर्म ही लगानी है। सिंपल आपका ये आपका रेडी हो जाएगा सेंटेंस, ओके। तो उसके बाद आपका अफर्मेटिव में ये सेकंड थर्ड पॉइंट है कि अफर्मेटिव में वर्ब के साथ सेकंड फॉर्म ही आती है। आपको ढूँढने की टेंशन ही नहीं रहेगी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाऊं या सेकंड या थर्ड, ऐसा कोई इशू नहीं रहेगा। आपको सिंपल याद रखना है सब्जेक्ट और वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी past indefinite में, ओके। उसके बाद क्योंकि अफर्मेटिव में डिड नहीं लगता है, ये भी मैं आपको बता दूँ कि अफर्मेटिव में वर्ब के साथ जब सेकंड फॉर्म आती है ना, तो क्योंकि अफर्मेटिव में डिड नहीं लगता, इसलिए यहाँ पे क्या करना है, डिड कहाँ जाएगा, जहाँ जहाँ डिड आएगा वहाँ आपको सेकंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है। जब भी आपको डिड दिखेगा, मतलब इसका ये है कि जब भी आप जहाँ सेंटेंस में डिड देखेंगे तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे, सेकंड फॉर्म नहीं लगाएंगे। तो चलिए कुछ उदाहरण भी देख लेते हैं उसके। जैसे यहाँ पे लिखा है एक राजा था, तो राजा था मतलब past indefinite में आ गया, और past indefinite का रूल है सब्जेक्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो ये रहा आपका a king lived, live first form और लीव्ड सेकंड फॉर्म। वह रोता था, ही वेप्ट, वीप का सेकंड फॉर्म वेप्ट। काजल ने कपड़े धोए, काजल वॉश्ड क्लॉथ्स, वॉश मतलब फर्स्ट फॉर्म और वॉश्ड इसकी सेकंड फॉर्म है, इसलिए यहाँ पे रूल के अकॉर्डिंग सेकंड फॉर्म लगाए। फिर आपका है मैंने शेर देखा, आई सो लॉयन, सी मतलब देखना होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और सेकंड फॉर्म इसकी सो होती है। मैं पूछा या मैंने पूछा, ठीक है, तो I asked. हमने आम खाए, we ate mango. I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट शेयर करें, और मुझे प्लीज़ मेरी मिस्टेक्स ज़रूर बताना कि मैं कहाँ पर प्रोनाउंसिएशन में मिस्टेक होती है मुझसे, या कोई चीज़ मैं अगर डिस्कस कर पा रही हूँ तो उसमें कुछ आपको प्रॉब्लम तो नहीं हो रही समझने में। अगर कोई भी इशू आपको दिखता है तो प्लीज़ मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट सेक्शन में जाके बताएं कि मुझे इंप्रूव कैसे करना है। Thank you so much.